जोल टाइम एंड बाउंस रिट दोनों में क्या डिफरेंस होते हैं और कौन सा पैरामीटर हमें क्या इंडिकेट करता है अगर आप SEO या वेबसाइट ओनर हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जानते हैं इस वीडियो के अंदर इसी दोनों के बारे में डेटे अच्छा बना रहे और यूजर अगर हमारी वेबसाइट पर आया तो वह वापस जो है वो नहीं जाना चाहिए उसको उसका relevant content जो है वो मिलना चाहिए और इसी लिए हम कई सारे different parameters पे काम करते हैं लाइक उसका जो structuring है वो perfect होना चाहिए उसके साथ में हम high quality का जो content है वो भी यहां पे provide करते हैं बट उसके apart from that also की कैसी पता चलेगा हमने तो हमारी तरफ से बहुत अच्छी मेनत करी कि हमने हमारे according बहुत अच्छा content डिलीवर किया और साथी साथ में हमने उसका जो structuring है वो भी काफी अच्छा करने की कोशिश करी है लेकिन जो हमने बाकी वो लोगों को पसंद आ रही है क्या यह अगर आपको जानना है तो उसके लिए हमें dwell time and bounce rate इन दोनों parameters के उपर में focus करना पड़ेगा काम करना पड़ेगा तब ही जाकर हमें यह पता चलेगा तो अच्छी हम discuss करते हैं कि dwell time होता क्या है सो basically dwell time जो है इसको कहते हैं जब आप किसी भी कोई भी user माल लिजे अगर किसी भी search engine के उपर में जाके कोई भी चीज सर्च करता है और हमारी website वहाँ पे rank में आ जाती है और वो click करके हमारी website पे आया अब हमारी website में आने के बाद में अगर उसने से फर एक्जामपल पान सेकेंड दस सेकेंड पंदरा सेकेंड वी सेकेंड एक मिनट दो मिनट चार मिनट पंदरा मिनट जो भी time spend करा है भले उसने कुछ किया चाहे नहीं किया यानि कि उसने उसके कोई उपर कोई call to action जिसको ग एक्टिवली time spend करा है उस time को जो है हम कहते हैं यहां पर dwell time फिर bounce rate क्या है से bounce rate जो है बेसिकली हमें बताता है कि जो आपका user search कर रहा है उस पे click करा हमारी website वहां पर आने लग गई उसने click करा हमारी website पर आया और यहां पर आने के बाद उसने देखा कि हमारा content जो है वो सही नहीं होगा या जो भी उसको लगा होगा तो वो वापस चला गया within 2-3 seconds के अंदर या 4-5 seconds के अंदर वो वापस चला गया तो यह आपका bounce rate कहलाता है यानि कि user आतो रहे हैं लेकिन उनको उनका relevant content जो है वो नहीं मिल रहा है इसलिए वो तुरंत ही हमारी website को छोड़ कर वाप सकते हैं इसके पीछे कारण सिंपल हो सकते हैं bounce rate के increase होने के कि जो user है वो आपके page पे आ रहे हैं लेकिन जिस चीज को वो सर्च करके आ रहे हैं वो content आपके उस page के उपर में available नहीं है या जो भी keyword वहां पे वो सर्च कर रहे हैं वो keyword से related content जो है वो आपकी website पे उस particular page के उप पर में available नहीं है अब ऐसे में हमें as a technical देखना पड़ेगा as a SEO देखना पड़ेगा कि ऐसे कौन से keywords हमने इस्तेमाल करें हैं जो हमारे content से relevant नहीं है बट स्टिल वो जो है हमारे rank में लेकर जा रहे हैं और वहां से हमें bounce rate increase हो रहा है तो यह चीज़े आपको ध्यान रखनी ह होती है don't worry यह सारी चीज़े हम एक initial stage पे हैं आपके SEO course के और आगे जैसे जैसे बढ़ेंगे और जैसे जैसे हमारा यह basic जो third एकदम theoretical जो section है वो cover up हो जाएगा उसके बाद में यही सब चीज़ें जो है हम practical भी करने वाले हैं so guys I hope कि यह जो SEO की complete series चल रही है वो आपको पसं बिलती रहेंगी फिर मिलता हूं एक और amazing video के साथ तिल देन, stay safe, goodbye.